भाजपा दोरा किया जारा ब्रस्टाचार के खिलाफ जागर मुंबई चा जाही सबा पौची अंदेरी पक्षिम विधान सबा में जहां मौजूद रहे भाजपा आमदार और भाजपा मुंबई अध्यक्ष आशी शेलार आमदार अतुल भाटर कर आमदार अमिसताम ने जनत कुमेमन जो बंबलास्ट रोपी 12 जगा पर बंबलास्ट करने के बाद स्याकड़ों लोगों की जान ली निचले कोट ने फासी धी हाइं कोड ने कंफर्म की सुप्रीम कोड एगजुट करने के लिए कहां उसने फासी दी आरोपी की कब्र को सजाने के लिए पैसा और समय उ मुस्लिम भाई बेनों को बैकाना ये दोनों बात उद्धो जी सिर्फ वोट के लिए कर रहे हैं ये आपके सामने बता नावश्यक है और उस बात को लेकर हमाई है आप मेंसे कुछ लोग ये पूछ सकते हैं कि मराटी मुस्लिम कहा तो क्या गलता है इसमें अलगावा तुष् मेंडा ये गलत बात है धाई साल मुक्यमंत्री दे उद्धो जी हमारे किसी भी मुस्लिम भाई बेन ने ये मांग नहीं की थी कोवीड का समय था कोवीड के समय के प्रष्टाचार के सारे मुद्धे अतुल जी ने बता है हम तो अपनी जान बचाने के लिए लगे थे हमको क होवाई मिले हमको हॉस्पिटल में बेड मिले बेड के बाद अगर हम अच्छे हुए तो क्वारंडाइन में जगा मिले अपनी तकलीप तो जान बचाने की थी भैसा उद्धाव जी की चिंता थी मुक्यमंत्री इसना थे आपकी मेरी जान बचाना इतने तक नहीं थी ना कि हैसी का विशैता जब आप और मैं अपने जीवन और जिवां की चिंता कर रहे थे तब उद्धब जी की शिवसेना यहाँ पर याकूμ महमन की कब्र सजाने का काम कर रहे थी कब्र सजाना कौन याकूμ महमन जो बांब लास का रूपी बारा जगह पर बॉम ब्लास करने के बाद सेक्डों लोगों की जान ली निचले कोट ने फासी दी हाई कोट ने कन्फर्म की सुपरीम कोट ने एक्जिक्यूट करने के लिए का उसको फासी दी उस आरोबी की कब्र को सजाने के लिए पैसा और समय उद्द्व जी आपके बास था क्यों सिर्फ वोट की राजनिती के लिए आप मेंसे कोई पूछ सकता है ये तो पुरानी बात है उस पार्टी का अगला कारेक्राम ये मराटी और मुस्लिम भाईों को बैकाने के लिए क्या अस्टा पुरावा क्या है अदुल जी उद्व जी के पास आजकल नहीं चैंडाल चोकटी है उसमें से एक को आज मैंने शुब काम नहीं दी यूट्व चैनल खुड रहा है निखिल वागले और उसके सकारी एक हपता नहीं हुआ 22 अक्तोबर को ये निउज आने के बाद साथ दिन में निकिल वागले और उनके लोगों ने कारेकरम शुरू किया उद्व ठाकरे जी को मुंबे महापालिका को चितना है तो असान तरीका निकलाया मुंबे में 227 वाड और 227 वाड में हर वाड में मुंबे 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 ये आउरंजेबाच स्वपन होता मराती मांसानवार इतना ह्याक राइज न राजच आवरे समस्वाना developer त्या पाच वर्षिया मदे देवेद्र जीन नी दोंचे 56 किलोमीटर चा मेट्रोचा काम सुरू केलो और यांचा सरकार आले नंतर ते काम कसा बंद पटलो होतो और येले चान महिने आम आता तुमी पकता है कि कशे धडा धड सगले पिलर उबेर आता है त्या पिलर वर्ती सगला आता ते वरचा स्लाप पड़िये तो है अन्दोरी इस ते बैसर इस ची मेट्रो पूर्ण पड़े पुड़चा तीन महिने थावायलार आगे है और ये तुमाला सांगतो कि दोन हजार सववीस मदे दोन हजार सववीस परिंतम मुंबई मेट्रो पॉलिटन रीजन ची दोन चीछपपन किलोमीटर ची मेट्रो असेल कोस्टल रोड असेल वर्री ट्रांसर बर लिंक असेल नभी मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट असेल यह सग्रेया गोश्पी यह सुवूर हलिल अस्ति जिस तरह से जागर मुंबई सभा के दौरान यह कहा गया है कि समाज को बाटने का काम क्या जा रहा है तो यह तो विपक्ष भी आरोप भाजपा पे भाजपा ही धर्मी की राज्मी की कर गई है विपक्ष भाजपा पे आरोप लगाती है लेकिन अभी उसमें कोई सर्च नहीं है लोगों को मालूम है लेकिन जो शूर सेना खुद को हिंदु तो अधी कहिती थी और आज भी कहिते हैं उन्होंने आन रेकॉर्ड यह बात कहे कर अपना रवया साब जाहिर किया है और इसक के लिए वो कोई उनको बताने के लिए बात नहीं है इसके लिए इस प्रकार की गिनोनी बात को कर रहे है अतुल जी पचीस साल डीजेपी और शूशेना आप भी साथ में तो यह भश्टाचार कह रहे है क्या उसमें भारतिय जंता बारटी तो एक बहुत माइनॉरिटी में उसमें थी पहली बात तो कभी भारतिय जंता बाड़ी का मेर नहीं बना तीस साल में मेर नहीं बना स्टैंडिंग कमीडी का चेर्मन नहीं बना और इसके लिए भारतिय जंता पार्टी तो एक छोटे दल के रूप में थी और इसके लिए यदी उनको ऐसा लगता है और वो इसका हिसाब करें गाक करी णहीं आड ने वहाघ्ञक esosक क समर्थन करना जह था लेकिन उनने समर्थन इसके लिए क्या क्योंकि उनके वालुम है कि उनके हाथ काले है भारतिये जनता बर्ठीक के साफ है जो इतना इतना बड़ी मुंबई कर जंता के मन में बहुत बड़ा आक्रोश है लाखों करोडों रूपया खर्चा करने के बाद हमको गड़्डा मुक्तरास्ते नहीं मिलते मेट्रों का काम जो चालू किया था वो उद्धव ठाकरीजी ने एहंकार के लिए पुत्र प्रेम के कारण रुकवाया दस ज क्यार करोड का ज्यादा खर्चा मुंबई कर जंता को अभी भूगतना पड़ेगा और उसके लिए मुझे लगता है कि मुंबई कर जंता को अभी इस बार बदल चाहिए बदलाओ चाहिए और वो भरतिय जंता पार्टी और बाड़ासाहिबंची शूसेना ये दोनों दलों के अगाड़ी को भारी भूमत से जिताएगे